दोस्तों, PAN ADHAR LINKING से जुड़ा इम्पोर्टेंट update आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो चलिए पहले हम जानेंगे इनकम TAX पोर्टल पे क्या update है, उसके बाद जो NOTIFICATION है वो आपको दिखाएँगे ताकि आपसे किसी तरह की कोई भी मिस्टेक ना हो। अदरवाइज़ थर्टी फर्स्ट मार्च अभी तक लास्ट डेट है, उसके बाद आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है इन केस ये duedateextend नहीं होती है तो। चलिए, इनकम TAX पोर्टल पर आपको बताया गया है PAN ADHAR LINKING से आपको एग्जम्प्ट कर दिया जाए, कर दिया गया है इफ़ आप एनआरआई हैं, not a citizen of India यानी इंडियन सिटीज़न नहीं है, एज आपकी एटी ईयर्स एंड अबव है, स्टेट ऑफ रेजिडेंस है आपका असम, मेघालय एंड जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है, तो आपको PAN ADHAR LINKING करना मैंडेटरी नहीं है। चलिए अब NOTIFICATION पे आते हैं। ये NOTIFICATION, NOTIFICATION क्या कहती है? NOTIFICATION कहती है in exercise of power conferred by subsection three of section one thirty nine A A of income tax act, central government notify that the provision of section 139A shall not apply to individual, यानी कि सेक्शन 139 डबल ए के प्रोविजन किन इंडिविजुअल्स पर अप्लाई नहीं होंगे, who do not possess the Aadhaar number, जिनके पास आधार नंबर नहीं है या फिर एनरोलमेंट आईडी नहीं है, ठीक है, और आप रेजिडेंस आपका है state of Assam, Jammu Kashmir and Meghalaya में, नॉन रेजिडेंट है आप इनकम TAX एक्ट के तहत, आपकी एज एटी ईयर्स और मोर है ड्यूरिंग प्रीवियस ईयर, या आप इंडियन सिटीज़न के नहीं हैं, तो आपको PAN ADHAR LINKING की मैंडेटरी आपके लिए नहीं है, ठीक है। अब आपके लिए कंडीशन फुलफिल होना ज़रूरी है, who do not possess Aadhaar number और एनरोलमेंट आईडी, ठीक है। अगर आपके पास आधार नंबर या एनरोलमेंट आईडी है तो आप इस एग्जम्प्टेड कैटेगरी में नहीं आएँगे। अगर आपकी एज एटी ईयर्स और मोर है, आपके पास आधार नंबर है, एनरोलमेंट आईडी है, तो आपको PAN ADHAR की लिंकिंग करानी मैंडेटरी है। अब यहाँ से अगर हम इसको रीड करें तो यहाँ पे जो है ये चीज़ें नहीं, कंडीशन जो है वो नहीं लिखी गई है। आधार नंबर वाली की आधार नंबर अगर आपके पास नहीं है तो ये चीज़ें नहीं लिखी गई हैं, तो यहाँ पे जो है मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है कि जो है अगर आप एनआरआई हैं, इंडियन सिटीज़न नहीं हैं, आपकी एज एटी ईयर्स और अबव है तो आपके लिए मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। यहाँ से पढ़ के हमें ये सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, लेकिन यहाँ पे दिया गया है कि रेफ़र करें NOTIFICATION को। जब आप NOTIFICATION को रेफ़र करते हैं तो NOTIFICATION में ये चीज़ें क्लियर की गई हैं कि अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है उसी केस में आपको एग्जम्प्ट किया जाएगा। इन केस आपके पास आधार नंबर है तो चाहे आप एनआरआई हो, चाहे आपका रेजिडेंट असम, जम्मू कश्मीर, मेघालय में हो, चाहे आपकी एज एटी ईयर्स या अबव हो, चाहे आप इंडियन सिटीज़न ना हो, आपको PAN ADHAR LINKING कराना मैंडेटरी है थर्टी फर्स्ट मार्च तक।